सबों को जय यीशु, यीशु सहाय, प्रेज द लॉर्ड। आज जो प्रभु वचन दिया हम लोग को यशायाह इकतीस पाँच से आठ और व्यवस्था विवरण विधि विवरण इकतीस सात से आठ। पंख फैलाई हुई चिड़ियों के समान सेनाओं का यहोवा यरूशलेम की रक्षा करेगा, वह उसकी रक्षा करके बचाएगा और उसका बिना छुए ही उद्धार करेगा। हे इस्राएलियों, उसके विरुद्ध तुमने भारी बलवा किया है, उसी की ओर फिरो। उस समय तुम लोग सोने चांदी को अपनी अपनी मूर्तियों से जिन्हें तुम बनाकर पापी हो गए घृणा करोगे। तब अशूर उस तलवार से गिराए जाएंगे जो मनुष्य की नहीं, वह उस तलवार का कौर हो जाएंगे जो आदमी की नहीं, और वह तलवार के सामने से भागेंगे और उसके जवान बेगार में पकड़े जाएंगे। तब मूसा ने यहोशू को बुलाकर इस्राएलियों के सम्मुख कहा, तू हियाव बांध और दृढ़ हो जा, क्योंकि इन लोगों के संग उस देश में जिस यहोवा ने इनके पूर्वजों से शपथ खाकर देने को कहा था, तू जाएगा और इनको उसका अधिकारी कर देगा, और तेरे आगे आगे चलने वाला यहोवा तेरे संग रहेगा, वह तुझको ना धोखा देगा और ना छोड़ेगा, इसलिए मत डर और तेरा मन कच्चा ना हो। तो प्रभु कह रहा है कि जो शिक्षाएं, जो आज्ञाएं मैं बार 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 दिए जा रहा हूं, उस पे चलने का प्रयास कीजिए। अगर आप चलते हैं तो आपके जीवन के सारी समस्याओं का समाधान मैं कर दूंगा, और उसके लिए मुझे आपको छूने की, उसके लिए मुझे आपके पास आने की, उसके लिए मुझे किसी माध्यम की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये हम लोग सोचते हैं कि प्रभु को काम करने के लिए किसी माध्यम की ज़रूरत पड़ती है, या हम लोग सोचते हैं कि हमारे जीवन में कोई काम होगा तो कैसे होगा, क्योंकि उसका कैलकुलेशन हम जानना चाहते हैं। जैसे हम लोग कैलकुलेशन क्या जानना चाहते हैं कि कोई आदमी पढ़ेगा नहीं तो नौकरी कैसे होगा, कोई आदमी एग्जाम नहीं देगा तो पास कैसे करेगा। हम लोग चूंकि संसारिक चीज़ों से उस बात को सोचते हैं और इसलिए हम लोग परेशान होते हैं। प्रभु कह रहा है कि वो मैं देख लूंगा, पहले आप मेरे लॉ के अनुसार चलिए। किसके अनुसार चलिए? जो मैंने आपको सिखाया है, समझाया है, उस पे चलने का प्रयास कीजिए। फिर जो आगे आशीष देना है, उसके लिए मैं आपको छूऊँगा नहीं, मैं आपको टच तक नहीं करूँगा, मैं आपके पास भी नहीं आऊँगा, आपका काम हो जाए। हम लोग क्या चाहते हैं कि प्रभु हम लोग का काम करे, प्रभु अपनी उपस्थिति को दर्शाए, प्रभु हमारे समक्ष आए या नहीं आए, लेकिन हमारे जीवन में हर काम व्यवस्थित ढंग से चलना चाहिए। हमारे समाज की जो दुविधा है वो दुविधा ये है कि हम चाहते हैं कि हमारे बेटे लायक हो जाएँ, हम चाहते हैं कि हमारा घर बन जाए, हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे नौकरी करने लगे, सब कुछ व्यवस्थित हो जाए। अच्छी बात है, होना भी चाहिए, सबका ये शौक होना चाहिए और ये ज़रूरी भी है। लेकिन इसके पीछे जो कर्तव्य निर्वहन है वो हम लोग बदल सकते हैं। सब करना चाहिए, अच्छी बात है, जाना चाहिए, सब कुछ अच्छा है, सब कुछ समझ, समझना चाहिए, लेकिन उसके पीछे जो कर्तव्य है वो आत्मिक है कि संसारिक है, इसमें तो हम लोग विचार कर ही सकते हैं ना, हाँ या नहीं? अब ये जो पीछे जो आप कर्तव्य कर रहे हैं वो आत्मिक कर्तव्य कर रहे हैं कि संसारिक कर रहे हैं? संसारिक कर रहे हैं। और संसारिक करने में आप गिर जा रहे हैं पाप में और प्रभु के लॉ के खिलाफ जा रहे हैं। और प्रभु के से मांगते क्या है कि प्रभु तूने कहा है कि तू अपनी प्रतिज्ञा को पूर्ण करेगा, तू सत्य प्रतिज्ञ परमेश्वर है, पूर्ण कर। प्रभु भी कह रहा है यार गजब, कर कुछ और रहे हो, चार्ज मुझे कर रहे हो। तुम यहाँ के देवता को पूज रहे हो, संसार के देवता को पूज रहे हो, संसार के भगवान को पूज रहे हो, और आशीष तुमको मुझसे चाहिए। हाँ कि ना? ये सबके साथ है ना समस्या। और इसी बात पे हम लोग विचार करेंगे, क्योंकि जितने लोगों को रोज हम लोग आते हैं, अभी तो तकरीबन तीन सौ पैंसठों दिन पुलपिट पे हम लोग आते हैं। मेरे यहाँ से कोई भी बच्चा आता हो, अगुआ आती हूँ, मैं आता हूँ, कोई ना कोई आते हैं। अंतिम में हम लोग आशीष प्रार्थना करते हैं। जो भी बच्चा आए, पवित्र आत्मा उसके माध्यम से छोटी या बड़ी कोई ना कोई शिक्षा ही देता है ना। अब यहाँ आके फिल्मी गाना तो हम लोग आते नहीं है, है ना। प्रभु की भजन स्तुति करते हैं और बाइबल से जो भी बातें करते हैं वो शिक्षाप्रद होती है। लेकिन इसके बावजूद भी अगर हमारा जीवन नहीं बदल रहा, इसका मतलब कि दो ही बातें हो सकती हैं। पहला कि भय नहीं है ईश्वर का, दूसरा कि अगर है भी तो हम चलना नहीं चाहते। अगर है तो हम चलना क्यों नहीं चाहेंगे, इसका मतलब कि ईश्वर का भय ही नहीं है और हम चलना भी नहीं चाहते। तो प्रभु कह रहा है कि ये समस्या आपका समाप्त तो हो जाएगा जिस दिन चाहेंगे। मैं तो हमेशा दावे के साथ कहता हूं कि आप अपने जीवन का समस्या का समाधान चाहते हैं, वो आप ही के पास है, किसी और के पास क्यों जाते हैं?
ये बात मैं बोलता रहता हूं ना, हमेशा बोलता हूं कि आपके जीवन का समस्या का समाधान आप ही के पास है, कहीं और जा रहे हैं आप। और वो समाधान क्या है कि आप अपने जीवन के क्रियाकलाप को बदल दीजिए। जो कर्तव्यों का निर्वहन करते हैं जरूर करिए, लेकिन देखिए कि वो कर्तव्य जो आप निर्वहन कर रहे हैं जिसका अपना आशीष पाने के लिए, क्या वो आत्मिक तौर तरीका है, या कर्तव्यों का निर्वहन करते करते इतने संसारिक ना हो गए हैं कि आप पाप में गिरे जा रहे हैं, गिरे जा रहे हैं, गिरे जा रहे हैं। ये समस्या है कि नहीं है? मैं जाऊं बाइबल पे आपको लेके जाऊं, यूसुफ अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए संसारिक कर्तव्यों का निर्वहन किया, लेकिन आत्मिक रहते हुए संसारिक कर्तव्यों का निर्वहन किया। हालेलुया। इस बात को आप समझने लगे आप ना। आत्मिक रहते हुए उसको हर जगह ये आप, आप जब जीवन में चलने लगिएगा तो हर जगह दो मार्ग मिलेगा। नया नियम यह कहता है, एक मार्ग जो सकड़ा होगा, क्या होगा? कंजस्टेड, टफ, और एक जगह एक मार्ग मिलेगा जो सरल और सीधा होगा। तो प्रभु बोला कि सरल और सीधा वाला से निकल जाना, यही बोला था ना। क्या बोला प्रभु? बोला नहीं, जो सरल और सीधा होगा उधर मत जाना, क्योंकि वो तुमको मंजिल तक तो पहुंचाएगा ही पहुंचाएगा नहीं, क्योंकि लगेगा जरूर कि इसके माध्यम से तुम तुरंत मंजिल तक पहुंच जाओगे, लेकिन मंजिल तक नहीं पहुंचोगे और उल्टा उसमें फंसोगे भी तुम जाके। और ये जो, ये जो बाधित मार्ग दिखेगा, कंजेस्टेड मार्ग दिखेगा, इसमें तुमको लगेगा कि जरूर कि लेट होगा, पता नहीं पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे, लेकिन जैसे तुम इसको सेलेक्ट करोगे तो फाइनल डेस्टिनी तुमको यही पहुंचाएगा। लेकिन हम तो इंसान, हम तो घर भी जाने के लिए शॉर्टकट गली वाला रास्ता इख्तियार करते हैं, फट से निकल जाए, है ना। और आज तो समस्या ये है कि शॉर्टकट इसलिए भी चाहिए कि पुलिस कहीं हेलमेट ना चेक करे, बाल खराब हो जाता है ना। भरम है लोगों को कि सब कुछ जल्दी जल्दी मिल जाएगा। निन्यानवे में प्रभु ने मुझे सेवकाई के लिए चुना था, 1999। विश्वास का वरदान दिया और फिर ले जाके ट्रेनिंग के लिए वैसे ही लोग के बीच में छोड़ दिया जो गैर विश्वासी थे, जाके छोड़ दिया। और फिर बुलाया कब कि अब 14 साल 13 साल का ट्रेनिंग हो गया, अब बुलाया कब? 13 या 14 में बुलाया कि अब जो तुम सीखे हो विश्वास के बाद उसको यहां आओ। और अब तक सिखा ही रहा है, अभी भी बाइबल समझ में नहीं आता है, अभी भी जब भी पुलपिट पे हम चढ़ते तो सोचते हैं आज बोलेंगे क्या।
और लोगों को यहां या कहीं भी तुरंत ही चाहिए कि वो सेवक बन जाएगा। मैंने एक दिन सिस्टर एस्थर से कहा कि आप जितने भी सेवक को आज फेमस देख रहे हैं उन सब का उम्र पता कीजिएगा तो किसी का 75 साल है, किसी का 80 साल है, किसी का 85 साल है, किसी का 70 साल है। और जब सेवकाई का कार्यकाल देखिएगा तो वो पता लगेगा कि 30 साल 40 साल से वो सेवा कार्य कर रहा है। हालेलुया। तो कोई काम, मैं क्या बता रहा था कि कोई काम जीवन में जल्दी नहीं होता है। और बाइबल के अनुसार कि जल्दी का काम किसका होता है? शैतान का। आप जितना जल्दी में हैं उतना ही जल्दी आप उलझिएगा। बाइबल कहता है कि जो जल्दी धनी बनना चाहता है वो अपने आप को पाप में फंसाता है। बाइबल इस बात पे बहुत जोर देता है कि जो जल्दी धनी बनना चाहता है वो अपने आप को पाप में फंसाता है। इसीलिए एक वचन कहता है कि तुमको उतावली में नहीं पड़ना होगा, तुमको भागते हुए नहीं चलना होगा, तुमको हड़बड़ाना नहीं होगा, तुमको भगदड़ में नहीं जाना होगा। इस टाइप का बहुत सारा वचन है। अब प्रभु कह रहे हैं कि मैं तुम्हारी सुरक्षा करूंगा, लेकिन तुमको कुछ काम करना होगा। और वो काम क्या है मैं आपको बताऊं। भाईचारे के प्रति बनी प्रीति बनी रहे, अतिथि सत्कार करना ना भूलें, क्योंकि इसके द्वारा कुछ लोग ना जाने में स्वर्गदूतों का आदर और सत्कार करते हैं। कैदियों की सुधि लें और सुधि लें कि मानो उसके साथ तुम भी कैदी हो। जिनके साथ बुरा बर्ताव किया जाता है उनकी भी यह समझकर सुधि लो, सुधि लिया करो कि हमारे ही देह हैं। विवाह सब में आदर की बात समझी जाए, विवाह बिछावन निष्कलंक रहे। कोई परमेश्वर, क्योंकि परमेश्वर भयविचारी और परम स्त्रीगामियों के न्याय करेगा। तुम्हारा स्वभाव, स्वभाव लोभ रहित हो, जो तुम्हारे पास है उस पर संतोष करो, क्योंकि उसने आप ही कहा है, मैं तुझसे कभी ना छोड़ूंगा ना त्यागूंगा। हालेलुया। क्या इसमें हम लोग फिट बैठते हैं? इतने दिनों से तो यही प्रचार हो रहा ना, पिछले 7 दिन 8 दिन से तो यही प्रचार हो रहा है रोज, और प्रभु घुमा के यही पहुंचा दिया। प्रभु कह रहे हैं कि ये जो हमारा स्वभाव है, जो ये आचरण है पिछले कुछ दिनों से, जिसको आज मैं एक जगह लाके बता दिया, आप भी पढ़िएगा तो मिल जाएगा। इब्रानियों 13 में ये लिखा हुआ है, मसीही जीवन जीने का निर्देश करके लिखा हुआ है कि एक विश्वासियों के जीवन का निर-, जीवन कैसे जीते हैं उसके बारे में संक्षेप में यहां लिखा हुआ। तो प्रभु कह रहे हैं कि अगर आप इसमें फिट बैठते हैं तो आपके जीवन की सारी समस्याओं का समाधान कौन करेगा?
कौन करेगा? ईश्वर करेगा। और वो कहता है कि तब अगर आप ऐसा जी रहे हैं तो मैं बिना छुए ही आपका उद्धार करूंगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसलिए मैंने आपको यूसुफ के बारे में बताया कि यूसुफ कुछ नहीं किया, वो प्रभु के मार्ग पे बना रहा, वो कभी भी चौड़ा मार्ग तैयार नहीं किया, चुना नहीं, वो कभी भी शॉर्टकट रास्ता नहीं चुना। आज लोग कहते हैं कि फलाने डिपार्टमेंट में बिना घूस का एग्जाम नहीं होता। मेरे पास जितने बच्चे और बच्चियां हैं, एक रुपया घूस नहीं दिए हैं, सब का नौकरी। एक बहन है यहीं रांची घाघरा से, आज से सात साल पहले, पांच साल पहले हम लोग के माध्यम से प्रकाशन हुआ कि आप ऑफिसर बनेंगे। आज से पंद्रह दिन बीस दिन पहले, एक महीना पहले हड़बड़ाते हुए आई। मैंने कहा क्या हुआ? भैया मेरा जेपीएससी हो गया। और भैया जानते हैं एक रुपया कहीं हमको खर्चा नहीं लगा, और वो पोस्टेड है आज। लेकिन हमारे समाज में भरम फैला जाता है ना कि बिना पैसा का ये नहीं होगा, बिना पैसा का वो नहीं होगा, हर जगह पैसा देना पड़ता है। ऐसा नहीं है, हो सकता है देना पड़ा हो, लेकिन हमारे यहाँ जो बच्चे हैं बिना दिए ही जॉब करते हैं। क्योंकि प्रभु क्या करता है, प्रभु लिखता है एक वचन में कि जो आशीष मैं देता हूं उसमें दुख नहीं होता। यह बात यूसुफ को पता था कि अगर प्रभु ने मुझे जीवन को, जीवन का आशीष दिया है तो मुझे बस उसके मार्ग पे बने रहना होगा। और आज प्रभु यही कह रहा है कि तुमको अगर तुम्हारे जीवन में उद्धार पाना है, तुमको अपना विवाह कराना है, तुमको अपना बच्चा पाना है, तुमको अपना नौकरी पाना है, तुमको कुछ नहीं करना है, बस मेरी शिक्षाओं और आज्ञाओं पे जीवन व्यतीत करते रहो। लेकिन नहीं, तुम इसको छोड़ के बाकी सब उपाय कर रहे हो। हाँ या नहीं, है ना? और ये इसलिए है कि हम जल्दी में हैं। और मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया कि हम जल्दी में क्यों हैं। लोग मुझसे कहता है ये करिए, वो करिए, ऐसे करिए, वैसे करिए, सेवकाई के लिए ऐसे करिए, वैसे करिए। मैंने कहा किस बात की जल्दी है, जीवन भर तो यही काम करना है हमको। कुछ दिन पहले मैं फादर स्वामी अनिल देव जी से मिला, उन्होंने कहा राज सब करना, जल्दी नहीं करना। सब करना और जल्दी नहीं करना, और साथ में एक वचन दिए हमको, और वो वचन क्या था? परमेश्वर के बलवंत हाथों के नीचे दीनता से रहो, वो तुम्हें उपयुक्त समय पे उठाएगा। तो मुझे ये ज्ञात हो गया, और जब मैंने सिस्टर एस्थर के जीवन को भी देखा तो मैंने देखा कि वो कहीं भी बेचैन नहीं रहती है।
उनको कोई हड़बड़ाहट, बस उनको एक ही बात का हड़बड़ाहट रहता है, जल्दी से यहां पहुंच जाने का। यहां आके बाद इत्मीनान है वो। हम लोग के सेवकाई का कोई विजिटिंग कार्ड नहीं है, कोई पोस्टर, कोई बैनर। ये तो यूट्यूब के चलते हम लोग को पोस्टर लगाना पड़ा, नहीं तो आज सात साल, आठ साल से, दस साल से सेवकाई कर रहे हैं, कोई पोस्टर नहीं, कोई बैनर नहीं, पुराना जो था वहां कुछ नहीं। जब सेवकाई रजिस्टर्ड हुआ और ये ट्रस्ट में कन्वर्ट हो गया, तब हम लोग पोस्टर, बैनर और लोगो लगाए। क्योंकि मेरा मानना है कि ईश्वर खुद ब खुद अपने आप विकसित करेगा और जब वो बढ़ाएगा तो आपको कोई नीचे गिरा नहीं सकता। हालेलुया। और जब तक वो नहीं बढ़ाएगा, आप कितना भी अपने आप में हवा भरिए, आप चुक जाइएगा। हालेलुया। आप चाहे जितना भी अपने आप को प्रमोट कीजिए, आप कहीं पहुंचने वाले नहीं हैं। आप धड़ से नीचे गिरिएगा, क्योंकि आपको ईश्वर प्रमोट नहीं कर रहा है। और जब वो प्रमोट करेगा, पूरा दुनिया विपक्ष में खड़ा रहेगा, आप अपने आप वहां पहुंच जाइए। तो मैं आज क्या बता रहा हूं आपको पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से कि शॉर्टकट रास्ता लेना बंद करिए। मैं जब आज प्रार्थना कर रहा था कि प्रभु आपके बच्चे निरंतर पाप में क्यों गिरते हैं, क्या कारण है कि हम लोग रोज समझा रहे हैं, रोज समझा रहे हैं, रोज समझा रहे हैं, तो बोलते हैं प्रभु की बहुत जल्दी में है बेटा ये लोग, इन लोग को हर काम फटाफट चाहिए और कैलकुलेशन भी अपने अनुसार है। अब बच्चे अपने आप कैलकुलेट करते हैं, मेरा तो पैंतीस हो गया। ये कैलकुलेशन आपका है, प्रभु का नहीं है। पैंतीस हो गया मेरा विवाह नहीं हुआ है, सैंतीस हो गया मेरा बच्चा नहीं हुआ, ये कैलकुलेशन किसका है? आपका है। प्रभु जानता है कि आपके लिए उपयुक्त समय कौन है। प्रभु ने कहा कि मैं तुम्हारे लिए निर्धारित योजना जानता हूं। अब वो जो निर्धारित किया है वो उस योजना पे आपको चला रहा है। आप अपने आप से, अपने जीवन के लिए अपना निर्धारित योजना बनाने के चक्कर में लग रहा है, वो मैच ही नहीं हो रहा है और उसको आप मैच कराने के चक्कर में लगे हुए हैं। उसने कहा कि तुम्हारी सोच और हमारी सोच में जमीन आसमान का फर्क है, वो मिलेगा ही नहीं। मिलेगा नहीं मिलेगा। आप मैच करा रहे हैं। कभी चुंबक देखे हैं? चुंबक में प्लस प्लस को जोड़िएगा तो जुड़ेगा। आपका योजना उसका योजना, दोनों योजना ही को आप एक साथ जोड़ना चाह रहे हैं, मिलेगा नहीं मिलेगा। चुंबक जुड़ता है माइनस और प्लस में। तो अब प्रभु तो माइनस होने वाला है नहीं, किसको माइनस होना होगा? अगर प्रभु प्लस से जुड़ना है आपको तो वही प्लस रहेगा, माइनस तो आप ही को होना है। हालेलुया। अगर प्रभु के योजना में जोड़ना है तो योजना बनाना बंद कर दिए, चूंकि आप भी प्लस वो भी प्लस, तो जुड़िएगा कभी भी नहीं। जुड़िएगा भूषण भाई?
है ना? तो मैंने ये समझा कि सबको बहुत बेचैनी है। तो जब मैंने आज प्रभु से समझने का प्रयास किया कि प्रभु रोज एक ही टाइप का वचन देते हो, ये क्या है, है ना? तो प्रभु ने कहा कि इन लोगों ने संसारिक विधियों को अपना मूर्ति बना लिया। हालेलुया। संसारिक परंपराओं को, शॉर्टकट रास्ता को अपना मूर्ति बना लिया है और आशीष हमसे मांगने आते हैं। इन्होंने अपने बुद्धि विवेक ज्ञान को मूर्ति बना लिया है, उसी को देवता बना लिया है, अपने ही प्रज्ञा को देवता बना लिया है, अपने कैलकुलेशन को देवता बना लिया है, उसी को ईश्वर बना लिया है और आशीष हमसे चाहिए। आशीष उसी से ले लीजिए जाके। किससे? और देखिए कहां कहां यह वचन लिखा हुआ है। व्यवस्था विवरण जो व-, प्रभु वचन दिया उसकी कहानी मैं आपको बताऊं। वो कहानी है मूसा के अंत का समय था। क्या समय था? अंत के समय था। और मूसा और ईश्वर आपस में बात कर रहे थे और ईश्वर ने मूसा से कहा कि मूसा देख, तुम्हारा टाइम हो गया है खत्म, अब यहां के बाद तुम जाने वाले नहीं हो। यहां से जो लीडर होगा वो यहोशू होगा। कौन होगा? यहोशू होगा। लेकिन यहोशू के साथ जो जनता चलेगी उसके जीवन में मैं आशीष देता रहूंगा, लेकिन इसके पहले उन लोगों को यह काम करना होगा। और वो काम यह है कि जैसे उनके पूर्वज ने अपने लिए देवता चुना था, अपने लिए सारा कुछ किया था, अगर वो नहीं करेंगे तो मैं उनका साथ दूंगा। हालेलुया। और उस पे पूरा का पूरा विश्लेषण किए। और व्यवस्था विवरण 30 का अगर 11 पढ़िएगा तो उसमें लिखता है कि देख, यह आज्ञा मैं जो आज तुझे सुनाता हूं वह ना तो तेरे लिए अनोखी है ना दूर है। और कह रहे हैं कि जो भी बात हम आपको समझा रहे हैं आज भी, जो राज के माध्यम से जो समझाया जा रहा है, ये कोई अजीब बात नहीं बताया जा रहा है, ये कोई अनोखी बात नहीं बताई जा रही है, ये आपको पता है कि कौन सी बात बताई जा रही है। और कह रहे हैं कि इसको करने में भी कोई समस्या नहीं है, लेकिन आप इसको करते नहीं है। पीछे और जाएंगे तो लिखता क्या है मैं आपको बताऊं। ये व्यवस्था विवरण तीस का दो, तीस का एक से पढ़ते हैं। फिर जब आशीष और श्राप की ये सब बातें मैंने जो तुझको सुनाई है तुझ पर घटे, तो उन सब जातियों के मध्य में रहकर जहां तेरा परमेश्वर यहोवा तुझको बरबस पहुंचाएगा, इन बातों का स्मरण करें और अपनी संतान सहित अपने सारे मन और सारे प्राण और सारे और प्राण से अपने परमेश्वर यहोवा की ओर फिरकर उसके पास लौटा और इन सब आज्ञाओं के अनुसार जो मैं आज तुझे सुनाता हूँ इसकी, इसकी बातें सुन, बातें मान, तब तेरा परमेश्वर यहोवा तुझको बंधुआई से लौटा लाएगा और तू तुझको पर दया करेगा। सब देशों के लोग में जिनके मध्य से तू तितर बितर कर दिए गए हो इकट्ठा करेगा। चाहे धरती के छोर तक तेरा बरबस पहुंच जाना हो तो भी तेरा परमेश्वर इकट्ठ परमेश्वर यहोवा तुझको वहां से आकर इकट्ठा करेगा और तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे उसी देश में पहुंचाएगा जिसके तुम तेरे पुरखा अधिकारी थे। ये प्रभु, ये तीस पढ़िए आप, मैं रुक गया क्योंकि काफी लंबा था। उसमें कह रहे हैं कि कुछ भी तुमको करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी तुमको करने की जरूरत नहीं है। इसका साथ में पढ़ूं आपके लिए। और तेरा परमेश्वर यहोवा ये सब साप की बातें तेरे शत्रु पर जो तुझसे बैर करके तुझे तेरा पीछा पड़े हैं, और तू फिरेगा और यहोवा की सुनेगा और इन सब आज्ञाओं को मानेगा जो मैं आज तुझको सुनाता हूं। और यहोवा तेरे भलाई के लिए सब काम में और तेरी संतान और पशुओं के बच्चों और भूमि की उपज और तेरी बढ़ती करेगा, क्योंकि यहोवा फिर तेरे ऊपर भलाई के लिए वैसा ही आनंद करेगा। क्योंकि तू अपने परमेश्वर यहोवा की सुनकर उसकी आज्ञाओं और विधियों को जो इस पुस्तक में लिखी है मानना करेगा और अपने परमेश्वर यहोवा को अपने सारे मन और सारे प्राण से मन फिराएगा। हम लोग एक वचन में यहां लिखा हुआ है कि सुन, <clears throat> इसी का पंद्रह है, तीस का पंद्रह, सुन आज मैंने तुझको जीवन और मरण, हानि और लाभ दिखाया है, क्योंकि मैं आज तुझे आज्ञा देता हूं कि अपने परमेश्वर यहोवा से प्रेम करना और उसके मार्गों पे चलना और उसकी आज्ञाओं और विधियों और नियमों का मानना, जिससे तू जीवित रहे। हालेलुया। सुन सुन के, सुन सुन के, सुन सुन के सुन लिए हम, बस सुन लिए। प्रभु कह रहा है कि मैं यहां आता हूं, काउंसलिंग में भी बैठता हूं लोगों को। कुछ दिन पहले एक महिला आई मेरे पास, हमके शॉर्टकट बताइए, मेरे पति का देहांत हो गया, वो वकील थे, उनका जो भी केस पेंडिंग था, अब हम देख रहे हैं हम कि आप वकील हो गई तो नहीं, दूसरा वकील हायर किए हुए हैं, उनके माध्यम से हम काम कर रहे हैं और जो भी काम करते हैं उसमें मामला फंस जा रहा है, तो हम बोले छोड़ दीजिए, कचहरी का काम आपसे नहीं होगा। तो नहीं भैया वो पैसा डूब जाएगा और उसी माध्यम से घर भी चल रहा है, हम सोचें ये केस खत्म हो जाएगा तो कर देंगे। हमकी समस्या तो उसमें हमको सब केस फंस जा रहा है।
मैंने कहा दूसरा प्रॉब्लम, बेटा बिल्कुल बात नहीं सुनता, एकदम अत्याचार करके रखे हुए। मैंने ऊपर नीचे देखा, प्रार्थना किया, वचन पढ़ा, पवित्र आत्मा बोला इसको बोलो जाके पाप स्वीकार करेगी ठीक हो जाएगा। मैंने कहा बहन पाप स्वीकार कर लीजिए ठीक हो जाएगा। भैया कुछ और बता देते, अरे अल्ट्रासाउंड लिख दें साथ में। कल या परसों जब मैं बेदी में सारे लोगों के लिए प्रार्थना कर रहा था, मैंने देखा कि वहां लिखा हुआ है कि राजीव भैया बोले थे पाप स्वीकार के लिए कि दूसरे दिन से बेटा सुधर गया, काम होने लगा। हालेलुया। कुछ करने के लिए बोला गया उसको? नहीं। इस बात को आज आप लोगों को समझना होगा कि सिर्फ प्रभु के मार्ग पे चलने से बहुत सारी समस्या का, मैं तो कहूं कि हंड्रेड परसेंट सारी समस्याओं का समाधान हो जाए। संसारिक ताकत लगा के, संसारिक बुद्धि लगा के पाप स्वीकार की क्षमता को नहीं समझते हैं आज। हम मन फिराव की बातों को नहीं समझते हैं। हम अंगीकार की ताकत को भूल गए हैं। हम सीधे मार्ग पे, हम प्रभु के मार्ग पे चलने की ताकत को भूल गए। इसीलिए सेवक आ रहा है, रोज समझा रहा है, रोज समझा रहा है, रोज समझा रहा है। मैंने आपको यूसुफ की कहानी बताई, आपको दाऊद के बारे में पता है कि दाऊद साउल को मारना नहीं चाह रहा था। वो जानता था कि किसी अभिषिक्त पे हम हाथ लगाएंगे तो हम बर्बाद हो जाएंगे। अब्राहम और लूत की कहानी आपने कितनी बार सुन रखी है कि लूत अपने दिमाग से काम करता था और अब्राहम परमेश्वर के, परमेश्वर के भरोसे चलता था। आशीष कौन पाया था? लूत। कौन पाया? अब्राहम। आपने शारा की कहानी सुन रखी है। शारा जब अपने बुद्धि से चली तो कौन हो गया? इस्माइल। एक बार मैं रामपुर में प्रचार कर रहा था कि इस्माइल का अर्थ क्या होता है। क्या होता है? वाह, इस्माइल का अर्थ होता है युद्ध करने वाला, झगड़ालू प्रवृत्ति का आदमी। और इसहाक का अर्थ क्या होता है? खुशी, आनंद देने वाला। जब आप संसारिक चीजों से किसी काम को करने लगिएगा तो आपके जीवन में क्या आएगा? दुख, युद्ध, लड़ाई, झगड़ा, क्लेश। और जब उसी चीज को आप ईश्वरीय कृपा से करने लगेगा तो आनंद, अनुग्रह। माता मरियम के पास जब स्वर्गदूत पहुंचा तो माता मरियम जो वहां लाइन बोली है वो क्या बोली है आप लोग को याद है? क्या बोली है? वहां आनंद शब्द का प्रयोग किया गया है। उसी वचन के आगे और पीछे वचन है, उसमें लिखा हुआ है कि मैं अब आनंद से भाव विभोर हो गई। और यही चीज जब वो यूहन्ना नबी के मम्मी के पास जाती हैं तब भी वहां भी वो आनंद से उजलता है।
है ना? जब ईश्वरीय मार्ग पे चलते हैं हम लोग, थोड़ी सी कठिनाई आती है, थोड़ी सी समस्या आएंगी, परेशानी होगी, लेकिन प्रभु कह रहा है कि अगर आप चलते हैं तो आज जो सात और आठ वचन दिया गया है, क्या दिया गया है? सात और आठ। तब मूसा ने यहोशू को बुलाकर इस्राएलियों के सम्मुख कहा, तू हियाव बांध और दृढ़ हो जा, क्योंकि इन लोगों के संग देश, इन लोगों के संग उस देश को जिसमें यहोवा ने उनके पूर्वजों के साथ खाकर देने को कहा था, तू इनको उस, उसका अधिकारी देगा और तेरे आगे आगे चलने वाला यहोवा तेरे संग संग रहेगा और ना तुझको धोखा देगा ना तेरा साथ छोड़ेगा, इसलिए मत डर और तेरा मन कच्चा ना। प्रभु कह रहे हैं कि अगर आप प्रभु के मार्ग पे हैं तो डरना बंद कर दीजिए, क्योंकि आपके आगे कौन चलेगा? ईश्वर चलेगा, उसके लोग चलेंगे, उसके अनुयायी चलेंगे, उसके दास चलेंगे। वो एक वचन में कहता है ना कि मैंने एक दूत तेरे लिए भेजा है जो मार्ग में तेरी क्या करेगा? अगुवाई करेगा। उसका दास आ जाएगा आपके पास। अगर आप प्रभु के मार्ग पे चल रहे हैं, समुंदर दो भाग में बढ़ जाएगा, लेकिन आप इस बात को समझ नहीं सकते हैं कि समुंदर दो भाग में बढ़ जाएगा। ये लॉजिकली संभव नहीं है, ये प्रैक्टिकली संभव नहीं है, इस पे ना हम विचार कर सकते हैं ना हमारे दिमाग में आ सकता है। और आप वो ढूंढ रहे हैं, आप मार्ग ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं कि हमारे जीवन की समस्याओं का समाधान कैसे होगा। ऐसे ही हमारे जीवन की जो भी समस्याओं का समाधान प्रभु करता है, कभी भी उसका आकलन आप पहले से नहीं लगा सकते। वो अपने दास, अपने नबी, अपने भविष्यवक्ता के द्वारा प्रकट जरूर करता है, लेकिन आप समझ नहीं सकते हैं। मूसा तक को नहीं पता था कि समुद्र दो भाग में बंटने वाला है। पता था पहले से? नहीं पता था। मूसा चिंतित था, मूसा परेशान होकर पूछा कि प्रभु कैसे होगा। तो लाठी रखने से पहले मूसा को यह नहीं बताया गया था कि तुम लाठी रखो और ये दो भाग में बंट जाएगा। प्रभु ने कहा कि मूसा इस पे लाठी रख। अगर मूसा वहां बैठ के आकलन करने लगता, प्रभु क्या मजाक, इस समुंदर के ऊपर लाठी रखने का क्या मतलब, वो भी एक ही लाठी है, कहीं तूफान उफान में उड़ गया तो हम चलेंगे कैसे? यह है ना समस्या। आज प्रभु जो भी शिक्षाएं, जो भी आज्ञाएं आपको दे रहा है उस पर चलिए, डरिए नहीं, क्योंकि प्रभु चाहे जितनी भी बड़ी समस्या होगी जीवन का, उसका समाधान करेगा। मैंने अपने सेवा काल में देखा है, यहां बहुतों के जीवन को बदलते देखा है। मैंने यहां देखा है लोगों को आर्थिक आशीष मिलते हुए, मैंने यहां लोगों को देखा है जेल से रिहा होते हुए।
जो कोई समाधान किसी को नहीं मिल रहा था, सिस्टर एस्थर ने पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से कहा जाओ 20 दिन में रिहा हो जाएँगे, वो अगला 18 दिन में निकल गए। मैंने वैसे भी लोगों को यहाँ देखा है जिनको सिस्टर एस्थर ने कहा है कि अगर आप ऐसा नहीं कीजिएगा जेल चले जाइएगा, वो आदमी जेल चला गया। दोनों ही पक्ष में बता रहा हूं। हम लोग के यहां लोग आता है और कहता है कि आईवीएफ करा ले, डॉक्टर तो मना कर दिया। हम लोग बोलते हैं कि अगर यकीन है तो कुछ दिन रुक जाइए, चेक कर लीजिए, अगला बिना आईवीएफ का बच्चा हो जाता है। यहां लोग आता है, कहता है डॉक्टर बोला है फर्टिलिटी नहीं है, बच्चा कैसे होगा, मिठाई भी खिला के चला जाता है। प्रभु कह रहा है कि आपके जीवन में चाहे लाख समस्या हो, लाख परेशानी हो, आप बात मानिए। सिर्फ प्रभु जो कहता है, प्रभु के दास जो कहते हैं, उस पर चलने का प्रयास कीजिए। और मैं हमेशा एक बात कहता हूं, कम से कम छह मंथ तो चल के देखिए। अगर मैंने कहा कि पाप स्वीकार करिए तो करिए, मैंने कहा कि मुंह बंद रखिए तो रखिए, मैंने कहा गुस्सा आता है तो हट जाइए। गुस्सा आना स्वाभाविक प्रक्रिया है, लेकिन हट तो सकते हैं। जो बोला जा रहा है उसको करिए, प्रभु आपके जीवन को बदल देगा, आपके जीवन को आशीषित कर देगा। आपको अपने बुद्धि विवेक ज्ञान से चलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डरिए नहीं, सारी अवस्थाएँ, सारी समस्याओं का समाधान प्रभु करेगा। प्रभु जानता है कि आप किस समस्या में, प्रभु जानता है कि आपकी जीवन की अवस्था क्या है, आपके शरीर की अवस्था क्या है। बस आप बने रहिए। प्रभु इन सारे वचनों से आप सबको और मुझे भी आशीषित करे। आमीन।